14.2.3 राज्यों का पुनर्गठन और राज्य पुनर्गठन आयोग। भारत एक संघीय राज्य बनेगा और उसके तहत राज्य सरकारें होंगी। यह तो संविधान में निर्धारित किया गया था, लेकिन ये राज्य किस आधार पर बनेंगे यह प्रश्न बना हुआ था। स्वतंत्रता आंदोलन के समय एक प्रमुख मांग यह रही कि राज्यों को प्रमुख क्षेत्रीय भाषा के आधार पर गठित करना चाहिए। एक भाषा बोलने वाले जो कई राज्यों में बटे हुए थे, वे एक राज्य बनाना चाहते थे। लेकिन स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस नेताओं की सबसे प्रमुख चिंता देश को एक बनाए रखना था, क्योंकि उस समय देश धर्म के आधार पर विभाजन से गुजर रहा था। उनको यह लगा कि इस समय देश में एकता की भावना की ज़रूरत है, न कि भाषा के आधार पर आपसी वैमनस्य। संविधान सभा ने 1948 में भाषाई राज्य पर एस के दर के नेतृत्व में आयोग की नियुक्ति की। दर आयोग ने इस समय इस मांग को उठाने के खिलाफ अपनी राय दी, क्योंकि इससे राष्ट्रीय एकता को खतरा और प्रशासन को असुविधाजनक स्थिति का सामना करना पड़ सकता था। लेकिन देश के विभिन्न इलाकों में भाषाई राज्य स्थापित करने के लिए विशेषकर महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में व्यापक जन आंदोलन चलने लगे। उन्नीस सौ बावन में तेलुगु भाषी स्वतंत्रता सेनानी पोट्टी श्रीरामुलु ने अलग आंध्र राज्य के समर्थन में आमरण अनशन शुरू कर दिया और लगातार अंठावन दिनों तक अपनी मांग पर डटे रहने के बाद उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु के बाद प्रतिक्रिया के रूप में तेलुगु भाषी इलाकों में व्यापक हिंसा हुई। पुलिस फायरिंग में बहुत से लोग मारे गए। इस घटना के बाद सरकार झुक गई और उसने अलग आंध्र प्रदेश की मांग को मान लिया। अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में अलग आंध्र प्रदेश अस्तित्व में आ गया। इसके साथ ही मद्रास प्रांत का शेष इलाका तमिल भाषी राज्य बन गया। एक अलग राज्य के गठन के रूप में आंध्र प्रदेश की सफलता ने अन्य समूहों को ज़्यादा पुरजोर तरीके से अपनी मांग को पेश करने के लिए उकसाया। हर क्षेत्र में कई भाषाएँ बोली जाती थी। किसे राज्य बनाने का आधार बनाए और उसमें भाषाई अल्पसंख्यकों को क्या स्थान हो, ये प्रश्न बहुत उलझा देने वाले थे और उनको लेकर व्यापक आंदोलन भी शुरू हो रहे थे। सरकार को विवश होकर एक राज्य पुनर्गठन आयोग बनाना पड़ा, जिसे इस तरह की मांगों की समीक्षा के लिए अपनी सिफारिश सौंपनी थी। आयोग ने अपनी सिफारिश 1955 में दी और उनको मोटे तौर पर मान लिया गया और उनके आधार पर राज्यों के गठन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। अंततः भारत के राज्यों को प्रादेशिक भाषाओं के आधार पर गठित किया गया।